नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel kalamstudy में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे राजस्थान का सामान्य परिचय हम पढ़ रहे थे, तो सामान्य परिचय का पार्ट फर्स्ट हमने कल वाले वीडियो में पढ़ लिया था। यदि आपने हमारा वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक दोस्तों आपको ऊपर आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया हुआ मिल जाएगा, तो वहाँ पर जाकर आप उस वीडियो को जरूर पढ़ें। था इस वीडियो में दोस्तों हम चर्चा करेंगे राजस्थान का सामान्य परिचय का जो पार्ट सेकंड है उसको हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आप लाइक जरूर कर दें, सभी दोस्तों के साथ अधिक से अधिक इसे व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दें। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल kalamstudy को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकॉन घंटे का निशान है उस घंटे को निशान को दबाकर उस पर ऑल सेलेक्ट कर लें, जिससे हमारे आगे आने वाले सभी जो rajasthan gk के वीडियो हैं वह कंप्लीट वीडियो आपको मिलते रहें, तो उनका नोटिफिकेशन भी समय पर आपको मिलता रहे। तो दोस्तों आपको जैसे कि पता है कि हमारी जो सीरीज चल रही है कि यूट्यूब के इतिहास में दोस्तों पहली बार जो हस्तलिखित नोट्स हैं, हाथ से लिखे हुए नोट्स ही आपको पढ़ाई करने को मिल रही है और ये बहुत ही मेहनत से तैयार किए हुए नोट्स हैं। और सभी नोट्स जो राजस्थान कंप्लीट सिलेबस है वो पटवारी Rajasthan Police का जो एग्जाम होगी उससे पहले कंप्लीट मैं आपको करवाऊंगा, तो आपको किसी प्रकार की कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है। rajasthan gk से संबंधित कंप्लीट तैयारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। तो दोस्तों जैसा कि आपको बताया कि कल वाले वीडियो में हमने आपको जो पढ़ाया था वो अंतिम में हमने पढ़ा था कि राजस्थान की जो सीमा रेखा है उससे लगने वाले जो राज्य एवं देश है उनके बारे में पढ़ा था, कौन सी दिशा में कौन सा राज्य है, कौन सी दिशा में कौन सा देश है, उसके बारे में हमने पढ़ा था। अब आज हम शुरू करते हैं अंतर्राज्यीय सीमा रेखा से। तो दोस्तों वीडियो को आप ध्यान से देखें तो अंत तक पूरा देखें। तो शुरू करते हैं। तो अब पढ़ते हैं अंतर्राज्यीय सीमा रेखा। तो अंतर्राज्यीय सीमा रेखा में दोस्तों देखें कि विभिन्न राज्यों की जो सीमा रेखाओं को छूने वाले राजस्थान के जो जिले और राजस्थान की सीमा रेखा को छूने वाले विभिन्न राज्यों के जिलों का जो उल्लेख है वो हम नीचे करेंगे, तो उनका हमें अध्ययन करेंगे। तो सबसे पहले पंजाब राज्य के बारे में पढ़ते हैं। तो पंजाब राज्य से जो राजस्थान के जिले लगते हैं उनके बारे में हम पढ़ेंगे। आपके पास दो, दोस्तों यदि राजस्थान का मैप उपलब्ध है तो मैप को आप लेकर बैठे तो उसमें चिन्हित साथ साथ में करते जाइए, जिससे आपको आसानी होगी। तो मैप में ही जो जानकारी मैं आपको बता रहा हूँ वो आप लिखते जाएँ, ये इसके आप नोट्स भी बना सकते हैं। तो पंजाब के बारे में पढ़ते हैं। तो दोस्तों पंजाब के राजस्थान के दो जिले की सीमा लगती है, कौन कौन से हैं? तो राजस्थान के श्री गंगानगर और हनुमानगढ़ की सीमा जो है पंजाब से लगती है। वहीं राजस्थान से जो पंजाब के जिले लगते हैं वह भी दो हैं, तो वो जिले कौन से हैं? फिरोजपुर और मुक्तसर हैं, ये राजस्थान से पंजाब के जिले लगते हैं। दोस्तों पंजाब के हनुमानगढ़ जिले की सबसे कम लंबी सीमा रेखा है तथा गंगानगर जिले की सबसे लंबी सीमा रेखा जो है पंजाब से लगती है। जो इंपॉर्टेंट है वो मैंने हाईलाइट कर दी है, तो मैं अंडरलाइन भी साथ साथ कर रहा हूँ, तो वो भी आप नोट कर लें। तो पंजाब दोस्तों राजस्थान के साथ सबसे कम न्यूनतम और अंतर्राज्यीय सीमा रेखा नवासी किलोमीटर बनाने वाला राज्य है। तो ये पूछ लिया जाए कि राजस्थान के साथ सबसे कम अंतर्राज्यीय सीमा रेखा बनाने वाला राज्य कौन सा है? तो सबसे कम जो अंतर्राज्यीय सीमा रेखा बनाता है वह है पंजाब। तो उसका आंसर हो गया पंजाब। और कितने किलोमीटर? नवासी किलोमीटर, 89 किलोमीटर सीमा रेखा बनाता है। अब देखते हैं दूसरा राज्य के बारे में। तो अंतर्राज्यीय सीमा रेखा में दूसरा राज्य है हरियाणा। तो हरियाणा से दोस्तों कौन कौन से जो जिले हैं वो टच करते हैं, तो उसका आपको एक सूत्र या शॉर्ट ट्रिक बोले तो शॉर्ट ट्रिक आपको बता दे रहा हूं कि यह है कि नोट कर लीजिए आप, सीकर झुंझुनू के चूहे अजब हैं। ये अंडरलाइन कर रखी है मैंने, सीकर झुंझुनू के चूहे अजब हैं। तो ये आप याद कर लेंगे तो आपको हरियाणा से जो टच होने वाले जिले हैं उनकी जानकारी एकदम ही याद हो जाएगी। तो दोस्तों सीकर झुंझुनू के चूहे अजब हैं, तो इसके बारे में आप ऐसे पढ़ेंगे कि हरियाणा के जो राजस्थान के सात जिले टच होते हैं, जिसे उनमें हनुमानगढ़, चूरू, झुंझुनू, सीकर, जयपुर, अलवर और भरतपुर की सीमाएं लगती हैं। तो सूत्र से हम देखेंगे कि सीकर एक हो गया, झुंझुनू दो हो गया, फिर चू से चूरू तीन हो गया, ये हो गया अलवर, जयपुर और भरतपुर। इस प्रकार टोटल सात जिले हैं वो हरियाणा से टच होते हैं। दोस्तों राजस्थान के हरियाणा से सात जिले टच होते हैं और वहीं हरियाणा के जो हैं वह राजस्थान के सात जिले टच होते हैं। तो उनके बारे में देखें तो सिरसा टच होता है, फतेहाबाद, हिसार, भिवानी, महेंद्रगढ़, रेवाड़ी, गुड़गांव की सीमा लगती है। आगे देखते हैं कि हनुमानगढ़ जो जिला है राजस्थान का, उसकी सीमा रेखा पंजाब और हरियाणा दोनों से लगती है। हरियाणा से दोस्तों सर्वाधिक लंबी सीमा रेखा जो है हनुमानगढ़ जिले की लगती है, वहीं न्यूनतम जो सीमा रेखा है वह दोस्तों जयपुर जिले की लगती है। अब आगे जानकारी देखें उत्तर प्रदेश के बारे में, तो यूपी है, उत्तर प्रदेश है, उसके भी राजस्थान के दो जिले हैं वह टच होते हैं। तो उत्तर प्रदेश के राजस्थान के दो जिलों की भरतपुर और धौलपुर की सीमा रेखा लगती है। दोस्तों राजस्थान के उत्तर प्रदेश के दो जिले टच होते हैं। तो आपने जैसे देखा कि पंजाब के कितने जिले टच होते हैं, दो राजस्थान की तरफ भी और दो पंजाब की तरफ। हरियाणा में भी सेम है, सात राजस्थान की तरफ से टच होते हैं, वहीं सात ही हरियाणा की तरफ से। और यूपी में भी सेम ही है कि दो जिले राजस्थान के टच होते हैं, वही दो जिले जो हैं यूपी के टच होते हैं। तो उत्तर प्रदेश से राजस्थान के दो जिले भरतपुर और धौलपुर की सीमा रेखा लगती है और वहीं राजस्थान से जो यूपी के दो जिले हैं आगरा और मथुरा, उन दोनों की सीमा रेखा लगती है। दोस्तों भरतपुर की सीमा हरियाणा व उत्तर प्रदेश दोनों से लगती है। आगे देखें तो न्यू उत्तर प्रदेश से सर्वाधिक जो लंबी सीमा है वह दोस्तों भरतपुर जिले की सबसे कम और धौलपुर जिले की सबसे अधिक लगती है। अगली जानकारी जो देखें वह देखें मध्य प्रदेश के बारे में। तो मध्य प्रदेश जो राज्य है उससे राजस्थान के दस जिलों की सीमा लगती है। तो सूत्र मैंने लिख रखा है कि सभी चीते प्रजा को धोख देंगे बाबा, सभी चीते प्रजा को धोख देंगे बाबा। तो ये सूत्र आप नोट कर लीजिए, इससे आप इसको जिलों को याद करने में आपको आसानी होगी। तो जिले कौन कौन से हैं मैं आपको बता दे रहा हूँ। मध्य प्रदेश से राजस्थान के दस जिले टच होते हैं, जिनमें पहला हो गया धौलपुर, करौली, सवाईमाधोपुर, कोटा, बारां, झालावाड़, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़, प्रतापगढ़ और बांसवाड़ा। इन जिलों की सीमा जो है मध्य प्रदेश से लगती है। वहीं दोस्तों राजस्थान से जो मध्य प्रदेश के जिले टच होते हैं उनकी संख्या भी दस है। तो उन दस जिलों में कौन कौन आते हैं? झाबुआ, रतलाम, मंदसौर, नीमच, शाजापुर, राजगढ़, गुना, शिवपुरी, श्योपुर और मुरैना। इन दस जिलों की सीमा है वह राजस्थान से लगती है। इनका सूत्र आप देखें तो शीशा टूटा मुनीर झागे शो सू, ये इनका सूत्र हो गया याद करने का। और वैसे मैप में आप देख के याद करेंगे तो आपको आसानी से ये याद हो जाएंगे, जो आप फिर कभी नहीं भूलेंगे। अगली जानकारी जो है वह है मध्य प्रदेश राजस्थान के साथ सबसे लंबी अंतर्राज्यीय सीमा रेखा बनाता है। तो सबसे कम अंतर्राज्यीय सीमा रेखा जो बनाता है वो मैंने आपको अभी ऊपर बताया, पंजाब राज्य बनाता है जो नवासी किलोमीटर की बनाता है। और सबसे लंबी जो सीमा रेखा जो राज्य बनाता है राजस्थान के साथ में वह मध्य प्रदेश बनाता है, जो कितनी लंबी है, सोलह सौ किलोमीटर लंबी सीमा रेखा बनाता है। अब देखते हैं दोस्तों मध्य प्रदेश के सर्वाधिक जो लंबी या लॉन्ग सीमा रेखा देखें तो वह झालावाड़ की होती है। और सबसे न्यूनतम जो अंतर्राज्यीय सीमा रेखा है वह भीलवाड़ा जिले से मध्य प्रदेश की लगती है। अब बात करें गुजरात के बारे में। दोस्तों गुजरात से राजस्थान के छह जिलों को सीमा लगती है। उन छह जिलों में देखें तो बांसवाड़ा, डूंगरपुर, उदयपुर, सिरोही, जालोर और बाड़मेर की सीमा लगती है। वहीं राजस्थान से जो गुजरात के जिले टच होते हैं वह दोस्तों पांच होते हैं। तो यहाँ पर आपको दोस्तों बराबर बराबर नहीं है, राजस्थान के छह और गुजरात के पांच जिले। उन पांच जिलों में देखें तो कच्छ, बनासकांठा, साबरकांठा, पंचमहल एवं ये जो दाहोद की सीमा है वह लगती है। इसका सूत्र आप नोट कर लें, कब सांप दाहोद जाएगा। तो ये दाहोद कब सांप दाहोद जाएगा, ये इसका सूत्र हो गया। इसमें पांच जिलों के नाम आ गए हैं। आगे देखें तो जो बांसवाड़ा की सीमा है वह दोस्तों मध्य प्रदेश एवं गुजरात दोनों राज्यों से लगती है। बाड़मेर की सीमा दोस्तों गुजरात के साथ लगने वाली न्यूनतम सीमा रेखा है और उदयपुर की सीमा रेखा जो है वह सबसे लंबी है। बाड़मेर की जो सीमा रेखा दोस्तों वह पाकिस्तान और गुजरात दोनों से लगती है, यानी बाड़मेर की है वह अंतर्राष्ट्रीय और अंतर्राज्यीय सीमा दोनों को टच होता है। इसके अलावा दोस्तों श्रीगंगानगर की जो सीमा रेखा है वह पाकिस्तान और पंजाब दोनों से लगती है। अर्थात हम ये कह सकते हैं कि श्रीगंगानगर और बाड़मेर दो ऐसे दो ऐसे जिले हैं जो अंतर्राष्ट्रीय और अंतर्राज्यीय दोनों प्रकार की सीमा रेखाओं को छूते हैं। अब बात करें दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा की, तो मैंने आपको कल बताया था कि अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा जो अपनी है वह दोस्तों एक हज़ार सत्तर किलोमीटर है। तो एक हज़ार सत्तर किलोमीटर पाकिस्तान से राजस्थान की सीमा लगती है और राजस्थान के इसमें चार जिले हैं जो पाकिस्तान से संपर्क में है। तो इनके बारे में देखें तो राजस्थान की एक हज़ार सत्तर किलोमीटर लंबी सीमा रेखा जो पाकिस्तान से लगी हुई है उसे दोस्तों हम रेड क्लिफ रेखा भी कहते हैं, रेड क्लिफ लाइन भी कहते हैं, इसके नाम से भी जाना जाता है। इस सीमा रेखा का प्रारंभ उत्तर में दोस्तों श्री गंगानगर के हिंदूमल कोट गांव है वहां से लेकर दक्षिण में बाड़मेर के जो सागर तहसील का बाकासर गांव है वहां तक ही रेड क्लिफ रेखा जाती है। यह रेखा हिंदूमल कोट के कोणा गांव, हिंदूमल कोट गंगानगर में एक जगह है, उसके कोणा गांव से शुरू होता है। वहीं दोस्तों इस सीमा रेखा से राजस्थान के चार जिले श्री गंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर और बाड़मेर की सीमा रेखा लगती है। दोस्तों पाकिस्तान के तीन जिले लगते हैं। इस पाकिस्तान जो देश है उसके तीन जिले राजस्थान से टच होते हैं। उनके बारे में देखें तो वह है बहावलपुर, मीरपुर खास और खैरपुर है। उनकी सीमा रेखा जो राजस्थान से लगती है। अब बात करें दोस्तों जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा पर जो जिले हैं उन जिलों के बारे में हम चर्चा करें थोड़ी थोड़ी, तो वह देखते हैं। तो पहले चर्चा जो है श्री गंगानगर से करते हैं। तो श्री गंगानगर है, इसके बारे में देखें तो श्री गंगानगर जिले के साथ दोस्तों 210 किलोमीटर लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा लगती है। और राजस्थान के सीमावर्ती जिलों में पाकिस्तान के जो सबसे नज़दीक एवं सबसे निकट जो स्थित शहर है या जिला मुख्यालय है वह दोस्तों श्री गंगानगर है। तो ये प्रश्न बहुत बार पूछ लिया जाता है कि पाकिस्तान से सबसे नज़दीक या निकटतम शहर या निकटतम जिला मुख्यालय कौन सा है, तो आपको उसका आंसर देना है श्री गंगानगर। तो गंगानगर से दोस्तों पाकिस्तान के बहावलपुर जिले की सीमा लगती है। अब बात करें दूसरे जिले की, बीकानेर की, जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा बनाता है। तो इसमें दो चार चीज़ें आपको नोट करने की है। तो हर जिले की मैं दोस्तों आपको बता रहा हूँ, जैसे श्री गंगानगर की 210 किलोमीटर लगती है, ये नोट कर लेना। और बीकानेर की कितनी लगती है, एक सौ अड़सठ किलोमीटर लगती है। और बाकी हम आगे जैसलमेर की और बाड़मेर की हम आगे चर्चा करेंगे। तो बीकानेर जिले के साथ जो एक सौ अड़सठ किलोमीटर लंबी पाकिस्तान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा लगती है, सबसे कम लंबी अंतर्राष्ट्रीय जो सीमा रेखा है वह दोस्तों बीकानेर से ही लगती है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा से सर्वाधिक जो अधिक दूर शहर है या दूर जिला मुख्यालय है वह दोस्तों बीकानेर है। बीकानेर का पाकिस्तानी सीमावर्ती जिला बहावलपुर और खैरपुर की सीमा लगती है। यानी बीकानेर की पाकिस्तान का जो बहावलपुर और खैरपुर खास है उन दोनों की सीमा रेखा टच होती है। आगे बात करें हम जैसलमेर की, जैसलमेर की दोस्तों चार सौ चौंसठ किलोमीटर सीमा रेखा है, वह पाकिस्तान से संपर्क में है या पाकिस्तान से रेडक्लिफ लाइन पे इसकी सीमा रेखा लगती है। सबसे अधिक अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा जो है वह जैसलमेर से लगती है और सबसे कम की यदि पूछ लिया जाए तो सबसे कम की मैंने आपको अभी ऊपर बताया, सबसे कम जो लगती है वह दोस्तों लगती है अपने बीकानेर की एक सौ अड़सठ किलोमीटर। अब आगे बात करें बाड़मेर की, तो अगला आ गया बाड़मेर। तो जैसलमेर से पाकिस्तान के खैरपुर की सीमा लगती है और मीरपुर की सीमा लगती है। तो जैसलमेर से कौन से दो जिले पाकिस्तान के संपर्क में हैं? तो पाकिस्तान का खैरपुर और मीरपुर है, वह जैसलमेर की सीमा को टच करते हैं। अब बाड़मेर की बात करें दोस्तों तो बाड़मेर से दो सौ अट्ठाईस किलोमीटर जो लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा है वह लगती है। बाड़मेर से दोस्तों पाकिस्तान की मीरपुर खास की सीमा लगती है। सबसे कम जो लंबी अंतर्राज्यीय सीमा रेखा है वह दोस्तों बाड़मेर जिले की है और सर्वाधिक लंबी अंतर्राज्यीय सीमा रेखा है वह झालावाड़ जिले की है। अंतर्राज्यीय सीमा रेखा पूछी है, यहाँ पर ये ध्यान से देखना आप, ये अंतर्राज्यीय सीमा रेखा के बारे में बताया गया है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा जो सबसे कम लगती है वो मैंने आपको बीकानेर की अभी ऊपर बताई, और सबसे अधिक जो लगती है वह जैसलमेर की हो गई, और सबसे कम जो अंतर्राज्यीय सीमा रेखा लगती है वह बाड़मेर जिले की है, और सबसे लंबी अंतर्राज्यीय सीमा रेखा है वह झालावाड़ जिले की है। वहीं दोस्तों पाकिस्तान के बहावलपुर से राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा है वह सर्वाधिक लगती है, और वहीं दोस्तों पाकिस्तान के खैरपुर से सबसे कम अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा लगती है। अब हम आगे चर्चा करें जो राजस्थान के अंतर्वर्ती जिले हैं उन अंतर्वर्ती जिलों के बारे में हम पढ़ेंगे। यानी अंतर्वर्ती जिले का मतलब हो गया कि आप वे जिले जिनकी सीमा रेखा ना तो किसी राज्य से लगती है और ना ही किसी देश से लगती है, यानी अंतर्राज्यीय भी नहीं है और अंतर्राष्ट्रीय भी नहीं है, वह अंतर्वर्ती है, यानी किसी से उनकी सीमा टच नहीं होती, अपने ही राज्य के जो जिले हैं उनसे उनकी सीमा रेखा टच होती है, उन्हें हम अंतर्वर्ती जिले कहते हैं। तो उनके बारे में दोस्तों हम पढ़े। उससे पहले आपसे एक बार फिर निवेदन है, वीडियो दोस्तों आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें, सभी दोस्तों के साथ अधिक से अधिक इसे व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर जरूर कर दें। आपका भी इतना फर्ज बनता है कि सभी के साथ इसे शेयर करें, तो चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो अब देखते हैं दोस्तों अंतर्वर्ती जिले के बारे में। तो जो अंतर्वर्ती जिले हैं वे दोस्तों जिनकी सीमा रेखा किसी भी राज्य अथवा देश से स्पर्श नहीं करती है वह अंतर्वर्ती जिले होते हैं, और उनकी संख्या कितनी है, आठ, आठ जिले ऐसे हैं। तो अंतर्वर्ती जिलों में पाली, नागौर, टोंक, अजमेर, जोधपुर, दौसा, बूंदी और राजसमंद जिले हैं, यह ऐसे जिले हैं और इनकी संख्या कितनी है, आठ है। अब इनके बारे में हम चर्चा करें। अब इससे पहले देखते हैं अंतर्राज्यीय सीमा पर स्थित जिले। तो जो अंतर्राज्यीय सीमा पर स्थित जिले हैं वो मैंने वैसे तो आपको ऊपर पूरे बता दिए हैं, फिर एक बार फिर रिपीट कर लेंगे। तो अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर जो स्थित जिले हैं उनकी संख्या तेईस है।
कितनी है? तेईस जिले हैं। तो उनमें गंगानगर, हनुमानगढ़, चूरू, झुंझुनू, सीकर, जयपुर, अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली, सवाईमाधोपुर, कोटा, बारां, झालावाड़, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़, प्रतापगढ़, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, उदयपुर, सिरोही, जालोर और बाड़मेर जिले शामिल हैं। इनमें दोस्तों गंगानगर और जो बाड़मेर हैं ये अंतर्राष्ट्रीय सीमा भी बनाते हैं। अब जो बच गए वह हो गए आठ जिले बचे हैं, जिन्हें हम दोस्तों आपकी आपको मैंने ऊपर बताया उनके बारे में, वह अंतर्वर्ती सीमा रेखा बनाते हैं या अंतर्वर्ती जिले इन्हें कहते हैं। इस प्रकार दोस्तों जो आठ जिले अंतर्वर्ती, टोटल तेईस जिले जो अंतरराज्यीय, दो जिले केवल अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा बनाती हैं। मतलब ऐसे दो जिले हैं जो केवल अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा बनाते हैं, उन दो जिलों का नाम है बीकानेर और जैसलमेर। अब आगे देखें दोस्तों तो अंतर्राष्ट्रीय सीमा को छूने वाले गंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर और बाड़मेर में से दो जिले गंगानगर और बाड़मेर जो है वह अंतर्राज्यीय और अंतर्राष्ट्रीय दोनों प्रकार के सीमा को छूते हैं। वहीं दोस्तों बीकानेर और जैसलमेर है वह केवल और केवल पाकिस्तान की सीमा को टच करते हैं, इसलिए इन्हें अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा से लगने वाले दो जिले हैं, उनका नाम हो गया बीकानेर और जैसलमेर। आगे दोस्तों हम बात करें पाली के बारे में, तो पाली के बारे में बात करें, अंतर्वर्ती जिलों में आता है पाली। तो पाली में हम देखें तो सूत्र हो गया पाली में जो अनारा उबा जासी, यानी अनारा मतलब कोई व्यक्ति है जो इस जिले की सीमा राजस्थान से सर्वाधिक आठ जिलों से टच करती है। यानी पाली राजस्थान का ऐसा एकमात्र जिला है जिसकी सीमा रेखा सबसे अधिक जिलों से टच करती है, यानी सर्वाधिक आठ जिलों से पाली की सीमा है वह लगती है। उन आठ जिलों में हम देखें तो पहला नागौर, जोधपुर, अजमेर, राजसमंद, उदयपुर, बाड़मेर, जालोर, सिरोही, ये आठ जिले हैं, इनको पाली की सीमा रेखा टच करती है। तो ये था दोस्तों हमारा राजस्थान का जो सामान्य परिचय है उसका पार्ट सेकंड। इसके बाद में कल हम शाम को छः बजे पार्ट थर्ड के साथ में मिलेंगे और रोज़ आपको दोस्तों rajasthan gk से संबंधित एक वीडियो आपको मिल जाएगी, या कभी-कभी समय होता दो वीडियो आपको उसको मिल जाएगी, जिससे आपका rajasthan gk का जो सिलेबस है वह पटवारी और REET की जो भर्ती आई है या इसके अलावा जो Rajasthan Police की भर्ती आई है उसकी एग्जाम होने से पहले कंप्लीट जो rajasthan gk है वह हमें अध्ययन कर लेंगे। तो धन्यवाद दोस्तों, वीडियो को आप लाइक करें, अधिक से अधिक शेयर करें। यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकॉन घंटे का निशान है उस घंटे के निशान को दबाकर उस पर ऑल सेलेक्ट कर लें। धन्यवाद दोस्तों।